नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। उसके बाद बात करेंगे एक रिजल्ट की। रिजल्ट कैसा आया है उसको हम डिस्कस करेंगे। स्टॉक का प्राइस डेढ़ सौ रुपये के आसपास है। कोल इंडिया नाम है स्टॉक का, आपको सब कुछ पता है। स्टॉक लगातार चार पाँच दिन से गिरावट का शिकार है। एक बढ़िया अपटिक भी ये स्टॉक दिखाया था जैसे ही बाजार में रिकवरी आई थी। इस रिकवरी के पीछे बाजार में कारण था शॉर्ट सेलिंग जो कवर हुई थी, यानी कि शॉर्ट सेलर्स जो ट्रैप हुए थे, इसी कारण बाजार में रिकवरी आई। बिल्कुल सेम चीज़ अप्लाई हो रही थी कोल इंडिया में भी, शॉर्ट सेलर्स ट्रैप हुए थे और उनको अपनी पोजीशन कवर करनी थी। लेकिन अभी बात आ गई रिजल्ट की। रिजल्ट आने वाला है था इस स्टॉक का और अब तो आ चुका है हमारे सामने। और जब रिजल्ट आने वाला है और स्टॉक का प्राइस पहले से ही गिरने लगे तो लोग ये एक्सपेक्टेशन लगा कर बैठे होते हैं कि the result will be not as good as we are expecting. समझ में आई बात? अंग्रेजी थोड़ी ज़्यादा हो रही है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी आपको एक बात समझनी है, ठीक? क्या समझनी है कि एक सौ छत्तीस रुपये पे क्या कोल इंडिया लेने लायक है? तो मैं आपको एक चीज़ कह देता हूँ, अगर आप सस्ता और महंगा ढूंढ रहे हो तो ये स्टॉक बहुत सस्ता है। एक सौ छत्तीस के आप इसको दो सौ में भी उठाओगे तो ये स्टॉक महंगा नहीं है प्रेजेंट सिनारियो में। लेकिन बाजार भविष्य देखती है और भविष्य के लिए इनके लिए बहुत सारे बिजनेस चैलेंजेस हैं, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे। पहले रिजल्ट डिस्कस कर लेते हैं। हम रिजल्ट में ज़्यादा कुछ नहीं देखेंगे। कंपनी जो है खर्चे को कंट्रोल नहीं कर पाई और इसी कारण इनका जो प्रॉफिट है वहाँ पर बहुत बड़ा ड्रॉप क्लोज टू 25% का हमको देखने को मिल रहा है। तीन हज़ार चौरासी करोड़ का प्रॉफिट इन्होंने इस क्वार्टर में हमारे सामने रखा है, जो कि पिछले साल के इस क्वार्टर से काफ़ी ज़्यादा कम है। यहाँ पर हम कोविड का एक बार के लिए डेंट अगर कहना चाहें कह सकते हैं, लेकिन ये चीज़ कोई जस्टिफिकेशन नहीं देती है। क्यों नहीं देती है? क्योंकि जस्ट पिछले क्वार्टर से भी कोई खास इंप्रूवमेंट हमको देखने को नहीं मिला है और ये तीन तीन महीने का पीरियड होता है। अगर आप तीन महीने में उतनी ग्रोथ नहीं दिखा पाओगे जहां पर अन्य सेगमेंट्स, अन्य स्टॉक्स बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ दिखा रहे हैं, तो आप थोड़ा सा पीछे रह जाते हो। रिजल्ट में एक दो बातें और जानने लायक हैं आपके लिए। सबसे पहली चीज़ जो जानने लायक है वो ये है कि यहाँ पर जो अदर इनकम आई थी, इनकी इनकम की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है, तो उसको थोड़ा सा समझ लीजिए लीजिएगा। अदर इनकम कम आई है, छः सौ साढ़े छः सौ करोड़ की आई है, जो कि चौदह सौ एक हज़ार करोड़ आ रही थी, तो ये लगातार कम हो रही है, इसीलिए एक बार के लिए ये भी एक कारण बन सकता है। लेकिन ओवरऑल सिनारियो में अगर आप देखोगे जो सेल्स का फिगर है, यानी कि जो सेल्स से इनका पैसा आता है, इक्कीस हज़ार सात सौ करोड़, इक्कीस हज़ार पाँच सौ छाछठ करोड़, यहाँ पर close to neck to neck fight है, लेकिन प्रॉफिट में इतना बड़ा ड्रॉप, जो खर्चे बढ़ गए और दूसरी चीज़ जो अदर इनकम कम आई, इस कारण हुआ है। ठीक, ओवरऑल सिनारियो आप समझ चुके हो, अब क्या करना है वो समझिएगा। स्टॉक महंगे और सस्ते के पीछे आपको नहीं भागना है, आपको सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ढूंढना है और वहां पर आपको ट्रेड करना है। क्यों मैं इस ऐसे स्टॉक्स में बिगिनर्स को ट्रेड करने के लिए क्यों बोलता हूं? देखिए होता क्या है कि ये स्टॉक पहले से सस्ते हैं, आपकी वैल्यू एकदम अचानक से खा नहीं जाएंगे। जैसे कि अगर आप प्रॉपर स्टॉप लॉस और टारगेट लगाकर यहाँ पर ट्रेड करोगे तो ये स्टॉक्स उतने वोलाटाइल नहीं रहते जितने कि बाजार में अन्य स्टॉक्स होते हैं। तो आप यहाँ पर बिल्कुल ट्रेड कर सकते हो अच्छे सपोर्ट को। जैसे कि ये ये रेंज इसके लिए सपोर्ट थी। अभी जैसे ये रेंज एक सौ पैंतीस रुपये की रेंज इसके लिए सपोर्ट अवेलेबल है, वो टूटा फिर एक सौ अट्ठाईस रुपये की रेंज इसके लिए सपोर्ट अवेलेबल है, वो टूटा फिर एक सौ पंद्रह रुपये का रेंज इसके लिए सपोर्ट अवेलेबल है। ऐसे ही आपको सपोर्ट ढूंढना है, हर सपोर्ट पे आप खरीदारी कर सकते हो थर्टी थ्री, थर्टी थ्री परसेंटेज की। ये तो हो गई बात नॉर्मल खरीदारी कहाँ पर करनी है कहाँ पर नहीं। ये रिजल्ट आपके साथ डिस्कस क्यों किया गया? डिस्कस इसलिए किया गया कि आप समझो कि ये कंपनी इतना ज़्यादा प्रॉफिट, सोचिए तीन हज़ार करोड़ का प्रॉफिट कंपनी हमारे सामने रख रही है, और जब इनके आप टोटल नंबर ऑफ शेयर से इस profit, profit upon total number of shares करोगे तो आपके सामने जो आएगा, मतलब कि एक शेयर के मुकाबले कितना पैसा कमा रहे हैं, बहुत सारी कंपनियों से बहुत ज़्यादा सस्ती कोल इंडिया निकलेगी। और रही बात एक दूसरे एडेड एडवांटेज की, तो ये है कि ये कंपनी अभी तीन साल चार साल पहले पता है वहाँ से तो बड़ी ही हो गई होगी, वहाँ ये अट्ठाईस उनतीस रुपये का एक बार में DIVIDEND देते थे एक साल में। सोच कर देखिए अभी <laughs> इस, इस समय अगर ये दे देते हैं अट्ठाईस उनतीस रुपये का DIVIDEND, तो सोच लीजिए कितना आपको बीस परसेंट के आसपास का DIVIDEND हो जाए। खैर ये तो हो गई पुरानी बात, पुराने समय में स्टॉक भी बहुत ज़्यादा था, यहाँ से तीन तीन चार चार गुना ज़्यादा था, स्टॉक चार सौ के आसपास ट्रेड करता था। लेकिन करंट सिचुएशन में भी ये स्टॉक क्लोज टू दस रुपये के आसपास का एवरेज रिट-, एवरेज रिटर्न नहीं, सॉरी एवरेज DIVIDEND दे देता है, जो कि क्लोज टू छः से सात परसेंट के आसपास का है। तो ये तो हो गई कोल इंडिया में एडेड एडवांटेज की, जो कि आपको एफडी के आसपास का ये DIVIDEND ही दे देते हैं, हमेशा नहीं देते हैं, ऐसा नहीं आप आज खरीद लिए आपको DIVIDEND मिलेगा ही मिलेगा, उसके लिए रिकॉर्ड डेट वगैरह आती है, उसमें आप कंसीडर कर सकते हो। यानी कि जब भी ये स्टॉक आपको सौ रुपये के आसपास मिले वहाँ तो आपको उठा ही लेना चाहिए, कम कुछ नहीं तो आपको एफडी के आसपास का DIVIDEND ये कंपनी कमा कर दे ही देगी। सरकारी कंपनी है, DIVIDEND पे ज़्यादा भरोसा रहता है सरकार को ऐसी कंपनियों पे। फ्यूचर में बिजनेस पे क्या चैलेंजेस हैं उसको हम समझ रहे हैं। को, को, जो कोल सेक्टर है वहाँ पर प्राइवेट कंपनियों को जो एंट्री सरकार देना चाहती है या उस पर जो बहुत तगड़े से काम चल रहा है, ये सब चीज़ें बहुत सारे चैलेंजेस हैं, हम कभी और डिस्कस करेंगे। यहाँ पर रिजल्ट आपके साथ डिस्कस इसलिए किया गया कि एक सस्ता स्टॉक सस्ता ही रह जाता है, और जब भी कोई ऐसा रिजल्ट आने वाला होता है जो बाजार को मतलब खुश ना कर दे तो स्टॉक में पहले से ही गिरावट आने लगती है। सबको पता था कोल इंडिया बहुत खुश नहीं कर पाएगा बाजार को। मैनेजमेंट की commentary on a positive side है, तो क्या ये एक सौ पैंतीस वाले सपोर्ट को सम्मान देते हुए यहाँ से रिवर्स करेगा? ज़्यादा चांसेस हैं। अगर बाजार पॉजिटिव रहती है बहुत ज़्यादा चांसेस हैं ये बिल्कुल यहाँ से रिवर्स करेगा, कोई ज़्यादा बड़ा इशू नहीं है। रिजल्ट में भले हमको ड्रॉप दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर बाजार पॉजिटिव रहती है ज़्यादा चांसेस ही हैं। लेकिन अगर टूटता है, देखो बाजार में कोई परफेक्ट नहीं हो सकता, इसीलिए मैं हमेशा हर सिनारियो की बात करनी चाहिए। हम यहाँ पर आ, ट्रेड करने के लिए हैं, अगर हम इन्वेस्टिंग करने की बात करें तो वहाँ पर आप बिल्कुल कर सकते हो। जब भी आपको स्टॉक सस्ता मिले ले लीजिए, सस्ता नहीं मिल रहा है आप पैसा कैश में रखिए या फिर लिक्विड फंड्स में रखिए, ये आपका खुद का सिनारियो होना चाहिए। अभी के लिए इतना ही। I hope आपको कुछ ना कुछ जरूर सीखने को मिला होगा, समझने को मिला होगा। कोल इंडिया का अर्निंग पर शेयर कितना है वो जरा आप कैलकुलेट करके बताइएगा। ढेर सारी वीडियोज़ में हम कैलकुलेट करते रहते हैं। रिजल्ट से देखकर चीटिंग मत कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.